हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment channel पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको Halloween के बारे में बताऊंगा। दोस्तों यह क्यों मनाया जाता है, इसका क्या इतिहास है, इससे जुड़ी जो भी सारी छोटी बड़ी जानकारी है वो आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। मगर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Halloween दिवस ईसाइयों का एक त्यौहार होता है जो कि अक्टूबर की 31 तारीख को मनाया जाता है। अलग-अलग धर्मों के त्यौहार अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जैसे हिंदुओं में होली, राखी, दशहरा एवं दिवाली, राष्ट्रीय त्यौहार के रूप में स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और भी कई त्यौहार मनाए जाते हैं। इस्लाम में ईद उल फितर, बकरीद, मुहर्रम आदि और सिख में बैसाखी, गुरु नानक जयंती आदि। उसी प्रकार ईसाइयों में कई प्रकार के त्यौहार मनाए जाते हैं, जैसे क्रिसमस, गुड फ्राइडे और ईस्टर, और उन्हीं का एक त्यौहार Halloween भी है। इस त्यौहार को ज़्यादातर अमेरिका, इंग्लैंड व यूरोपीय देशों के लोग मनाते हैं, लेकिन इस त्यौहार की शुरुआत आयरलैंड एवं स्कॉटलैंड से हुई है। दोस्तों Halloween दिवस को All Hallows Evening, All Halloween, All Hallows Eve और ऑल सेंट्स ईव भी कहा जाता है। यह दिन सेल्टिक कैलेंडर का आखिरी दिन होता है, इसलिए सेल्टिक लोगों के लिए यह नए वर्ष की शुरुआत के रूप में मनाया जाता है। विभिन्न लोग जिसे हम अब सेल्ट्स के रूप में देखते हैं, पहले पूरे यूरोप में रहते थे, लेकिन समय के साथ आज आयरलैंड, स्कॉटलैंड, वेल्स, ब्रिटनी और कार्नवाल आदि क्षेत्रों में निवास करने के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों Halloween हर साल अक्टूबर महीने की 31 तारीख को मनाया जाता है। इस साल यह शनिवार को मनाया जाएगा। दोस्तों इतिहास के अनुसार लगभग 2000 या उससे अधिक साल पहले प्रसिद्ध धार्मिक त्यौहार ऑल सेंट्स डे पूरे उत्तरीय यूरोप के देशों में 1 नवंबर को मनाया जाता था, लेकिन कुछ और सूत्रों के अनुसार Halloween का इतिहास प्राचीन सेल्टिक त्यौहार जिसे सैमहन कहा जाता है से संबंध रखता था। इस दिन गैलिक परंपराओं को मनाने वाले लोग इस त्यौहार को मनाते हैं और यह फसल के मौसम का आखिरी दिन होता है और इस दिन से ठंड के मौसम की शुरुआत होती है। वे इस बात पर बहुत ज़्यादा भरोसा करते हैं कि इस निर्धारित दिन पर मरे हुए लोगों की आत्माएं उठती हैं और धरती पर प्रकट होकर जीवित आत्माओं के लिए परेशानी पैदा कर देती हैं। इन बुरी आत्माओं से डर भगाने के लिए लोग राक्षस जैसे कपड़े पहनते हैं। इसके अलावा अलाव जलाया जाता है और मरे हुए जानवरों की हड्डियां उसमें फेंक दी जाती हैं। कहा जाता है कि आधुनिक इरिस, वेल्स और स्कॉट्स के लोग उनकी गैलिक भाषाओं के रूप में सेल्टिक लोगों के वंशज हैं। इसे ऑल सेंट्स डे भी कहा जाता है, जो एक नवंबर को मनाया जाता है, जो कि मूर्ति पूजकों के परिवर्तन के लिए ईसाइयों द्वारा बनाया जाता है। ऑल सेंट्स डे से पहले ऑल हेलोस ईव की शाम होती है, जो कि अब Halloween ईव के नाम से जाना जाता है। इस उत्सव में मूर्तियों की पूजा की जाती थी, लेकिन कुछ पोप्स इन्हें दूसरे ईसाई धर्म के साथ मिलाने की कोशिश की और नतीजा यह निकला कि ऑल सेंट्स डे और Halloween Day एक ही दिन मनाया जाने लगा। दोस्तों, Halloween दिवस लोग कई परंपराएं और रीति रिवाजों से मनाते हैं, जैसे ट्रिक और ट्रेंटिंग। यह Halloween दिवस मनाने का बहुत ही साधारण तरीका है, जिसमें कुछ लोग डरावने कपड़े पहनते हैं और लोगों के घर घर जाकर कुछ कैंडी उपहार में देते हैं। इस दिन बच्चे कद्दू जैसे आकार का बैग लेकर घर घर जाते हैं और वे घर के मालिक से पूछते हैं कि ट्रिक या ट्रीट। इसके दौरान कुछ लोग भूत बनकर डराते हैं तो कुछ कैंडीज बांटते हैं और खुशियां मनाते हैं। दूसरा तरीका है विविध वेशभूषा। इस दिन लोग अलग अलग प्रकार की वेशभूषाएं धारण करते हैं, जो कि इस त्यौहार की संस्कृति के अनुसार होती है। इस दिन लोगों के कपड़े दानव, शैतान, भूत, पिशाच, ग्रिम रीपर, मॉन्स्टर, मम्मी, कंकाल, वैम्पायर, करामाती, वेयरवोल्फ और चुड़ैलों आदि जैसे होते हैं और लोग इस तरह के कपड़े पहनकर दूसरों को डराते हैं। एक और तरीका है जैक ओ लैंटर्न बनाकर। इरिस लोक कथाओं के अनुसार Halloween पर जैक ओ लैंटर्न का निर्माण करने का रिवाज होता है। लोग खोखले कद्दू में आंख, नाक और मुंह की नक्काशी करते हैं, फिर इसके अंदर मोमबत्ती रखते हैं और अपना चेहरा डरावना बना लेते हैं। इसके बाद इस नक्काशीदार कद्दू को एकत्रित कर दफनाया जाता है। दोस्तों, और लास्ट तरीका है खेल और दूसरी गतिविधियां। इस दिन लोग Halloween दिवस की पार्टी में बहुत से खेल खेलते हैं, जिसमें से सबसे ज़्यादा खेला जाने वाला खेल डंकिंग या एप्पल बॉबिंग है, जिसे स्कॉटलैंड में डुकिंग कहा जाता है, जिसमें सेब को एक टब या पानी के बड़े बेसिन में तैराते हैं और फिर प्रतिभागियों को अपने दांतों से इसे निकालना होता है। इसके अलावा भी बहुत से खेल खेले जाते हैं। Halloween पर कुछ परंपरागत गतिविधियां भी होती हैं, जैसे भविष्यवाणी। इस गतिविधि के अनुसार और अपने भविष्य के पति या पत्नी के बारे में पता लगाने के लिए एक लंबी सी पट्टी में सेब बनाते हैं। इसके बाद इसके छिलके को किसी एक के कंधे पर टॉस करके गिराते हैं। यदि छिलका जमीन पर किसी अक्षर के आकार में गिरता है तो कहते हैं कि यह उसके साथी के नाम का पहला अक्षर है।
यह एक अलग प्रकार की गतिविधि है जो कि कुंवारी लड़कियां खेलती हैं। इसके अलावा और भी कई प्रकार के खेल व गतिविधियां खेली जाती हैं, जिनमें से एक में उनका मानना है कि जब एक अंधेरे कमरे में बहुत देर तक टकटकी लगाए शीशे के सामने बैठते हैं, तब उनका विश्वास है कि शीशे में उनके भविष्य में होने वाले साथी का चेहरा दिखाई देता है। Halloween दिवस पर अलग-अलग जगह के लोग अलग-अलग प्रकार के व्यंजन बनाकर पार्टी मनाते हैं। दोस्तों, इसके अलावा Halloween थीम के आकार की candy, Halloween cake, novelty candy का आकार जैसे खोपड़ी, कद्दू, चमगादड़ और कीड़े आदि, कद्दू, कद्दू पाई, कद्दू ब्रेड, पॉपकॉर्न, पौंड केक, कद्दू की प्योरी के साथ भरा हुआ रोमिकिन्स, भुने हुए कद्दू के बीज एवं स्वीट कॉर्न और आत्माओं के केक आदि, ये सारे प्रकार के व्यंजन भी Halloween दिवस पर खाए जाते हैं। इसके अलावा आज के समय में Halloween दिवस को लोग फन के रूप में मनाते हैं। पहले के समय में इस दिन मरे हुए लोगों की मूर्तियों की पूजा की जाती थी, किंतु आज के समय में लोग बहुत से खेल और गतिविधियां कर इस त्यौहार को मनाते हैं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं मैंने आपको इस वीडियो में Halloween से जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी अच्छे से इस वीडियो में दे दी होगी। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह उसे शेयर करें ताकि उनको भी इस ईसाई के जो त्यौहार है इनके बारे में पता चल सके दोस्तों। और कमेंट बॉक्स में यदि आपने कभी Halloween मनाया है या इससे जुड़ा कोई भी आपका एक्सपीरियंस है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें दोस्तों। और इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही videos टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।